Hello everyone, how are you all guys? I hope that you're doing super duper amazing. तो बच्चा पार्टी, आज मैं आपको यहां पर बताने वाला हूं लास्ट के 15 डेज को हम लोग किस तरीके से यूटिलाइज करने वाले हैं। बहुत ही शॉर्ट वीडियो रखूंगा, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज यहां पर मैं आप लोगों को बताने वाला हूं, तो प्लीज एकदम ध्यान से सुनिएगा, लेकिन बस सुनना नहीं है, आपकी बुक और आपका पेन लेकर बैठिए, फटाफट से कुछ चीजें बोल रहा हूं वो नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। सबसे पहले आप लोग को यह सोचना है कि हम लोगों ने क्या नहीं किया है, और अगर वो रेलेवेंट नहीं है, 20-30% छूट चुका है अगर तुम्हारा, तो यार उस पर ज्यादा फोकस मत करना। अभी अगर तुमको पास होना है, अगर तुम्हें अभी पास होना है तो आपका जितना हुआ है उसको बार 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 रिवाइज करो, ठीक है। क्या हो जाएगा, आप वो 30% करने जाओगे या 20% करने जाओगे, उस चक्कर में, उस चक्कर में आप ना जो हुआ है उसका भी revision नहीं करोगे। जो प्रैक्टिस जरूरी है आरटीपी एमटीपी पीवाईक्यू सॉल्व कर कर, वो आप नहीं करोगे, वो आपका रह जाएगा। सो गाइस, अगर देखो यार सारे सब्जेक्ट्स का तो आपका 20-30% नहीं रहा होगा ना, ऐसे मैं अज्यूम करता हूं। देखो कोशिश जरूर कर लीजिए अगर आपको समय मिलता है तो कि शॉर्ट revision वीडियोस देख लीजिए, स्मार्टली चीजों को प्लान करना होगा। मैं यहां पर आपको बहुत जबरदस्त टाइम टेबल बताने वाला हूं, जिसको आप अगर फॉलो करते हो लास्ट के 15 दिनों में तो भी आप लोग यहां पर एक अच्छे तरीके से यूटिलाइज कर सकते हो। देखो बच्चा बाड़ी, यहां पर अब ना ज्यादा ये बोलना नहीं चाहूंगा मैं कि आपको क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, इस सब्जेक्ट में ये कर लो उस सब्जेक्ट में ये कर लो। यार आप ना बहुत स्मार्ट हो, ठीक है, आपने वो सारी चीजें देख ली हैं अभी तक कि आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, है ना, कौन से वीडियोस देखने हैं, कितना self-study करना है। अगर आप लोगों ने ये प्लान कर लिया है तो बहुत बेहतर है, नहीं किया है तो आज ही कर लो, अगर नहीं किया है तो आज ही कर लो। अननेसेसरीली अभी ये समय नहीं है कि जाकर ढूंढने का बहुत सारी अलग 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 जगहों पर, ठीक है। तो आपको सबसे पहले मैं एक बहुत ही अमेजिंग सा टाइम टेबल बता देता हूं, और उस टाइम टेबल के हिसाब से आपको अलोकेशन बता देता हूं, और अलोकेशन बताने के बाद मैं आपको कुछ चीजें बताऊंगा जहां पर आपको उन चीजों पर फोकस करनी है। अगर मैं आपको बहुत ही सिंपल टाइम टेबल बताता हूं, ठीक है, ये टाइम टेबल वेरी कर सकता है, लेकिन एक आम आदमी के हिसाब से लास्ट के 15 दिन में बहुत टाइट शेड्यूल से आपको पढ़ना पड़ेगा अगर आपको अच्छे नंबर लाने हैं। आप लोगों ने पहले अगर 6 महीने से, पिछले 4-5 महीने से पढ़ाई कर रहे हो और ये 15 दिन में पढ़ाई नहीं करी ना बेटा, आपके ड्रास्टिकली मार्क्स नीचे चल जाएंगे। और जो बच्चा बाद में आता है लास्ट में एक महीने में, और वो एक महीने में ऐसा खतरनाक फोड़ देता है क्योंकि उसने ना टाइम को बहुत अच्छे से फॉलो किया, ठीक है। तो आपको क्या करने का है, आपको वो इंसान बनना है क्या 4-5 महीने पढ़ाई किया लेकिन अभी लास्ट में 15 दिन में एकदम लीनियंट रहा और पूरा की पूरा मार्क्स खत्म हो गया, या आपको वो बनना है कि नहीं भाई अगर मैंने मेहनत करी तो ये लास्ट के 15 दिन मुझे बहुत अच्छे से करने हैं और मुझे यहां पर बस एग्जाम को क्रैक कर कर आना है, बहुत अच्छे नंबर लेकर आना है। और जो बच्चा सिर्फ पास होने की सोच रहा है ना, उसके लिए तो बेटा देखना ये वाला शेड्यूल पहले तो अगर तुमने पढ़ाई नहीं करी है तो इतना तो फॉलो कर ही लेना, इतना भी फॉलो नहीं करते ना बेटा तो भगवान ही बचाएगा तुम्हें, ठीक है।
इतना तो फॉलो करना पड़ेगा। एक नॉर्मल इंसान समझो जो रात में भी नहीं पढ़ पाता है, जो सुबह भी जल्दी नहीं उठ पाता है, तो उसके लिए मैं आपको टाइम टेबल बता रहा हूं, बाकी आप लोग आपके हिसाब से थोड़ा अमेंड कर लेना। अब देखिए गाइस, क्या आप लोग, अरे ये क्या हो गया, ये क्या हो गया, एक सेकेंड भैया, एक सेकेंड, हाँ जी, ये देखिए, अगर आप लोग नॉर्मली, ठीक है, नॉर्मली क्या आप लोग सुबह सात बजे उठ सकते हो? ठीक है, तो समझो आप सात बजे उठते हो सुबह, तो ज्यादा जल्दी नहीं बोल रहा हूं, ज्यादा लेट का भी मैं आपको एक नॉर्मल टाइम टेबल बता रहा हूं। सात बजे उठकर आप सात से दस का एक आपका एक मस्त पहले का तीन घंटे का एक स्लॉट कर लीजिए, ठीक है, तीन घंटे का मस्त एक स्लॉट आप लोग पढ़ाई कर सकते हो, जहां पर आपकी तीन घंटे की पढ़ाई हो गई। उसके बाद लेटर से कि तुमने एक घंटे का गैप ले लिया, ठीक है, एक घंटे का गैप ले लिया, तो आपने फिर से ग्यारह बजे से लेकर लेटर से आपने एक बजे तक पढ़ाई करी, कितना हुआ, दो घंटा यहां पर आपका निकल गया, ठीक है। तो सिर्फ पांच घंटे हुए अभी तक आपने, सिर्फ पांच घंटे। अब देखो जी, आपने लंच वंच कर लिया, थोड़ा सा नैप वैप लेना है, वो सब कुछ आपने कर लिया, आप फिर से बैठ गए पढ़ाई करने के लिए दो बजे तक, दो बजे तक पढ़ाई करने बैठ गए। अभी ये थोड़ा स्लॉट थोड़ा बड़ा होना चाहिए, छह बजे तक का, ठीक है। बीच में तुम चाय ले लो, ब्रेकफास्ट कर लो, पंद्रह बीस मिनट उसमें चले गए, कोई दिक्कत नहीं है, फाइन, चार घंटे हो गए यहाँ पर, ठीक है। उसके बाद फिर से लेटेस्ट से कि तुमने आधे घंटे का नैप ले लिया, एक घंटा टाइम पास कर लिया, दोस्त वोस्त से बात कर ली, दोस्ती से बात कर ली, whatever it is, right. तुम फिर बाद में सात बजे फिर से बैठ गए पढ़ाई करने। सात बजे से लेकर आप लोग कम से कम, मैं बता रहा हूं, कम से कम ग्यारह बजे तक पढ़ाई कर सकते हो क्या? हाँ, लेकिन उसमें से लेटेस्ट से आप सात से ग्यारह पढ़ाई किए, सात से ग्यारह कितने घंटे हो जाते फिर, आठ नौ दस ग्यारह, चार घंटे। लेटेस्ट से उसमें तुमने डिनर विनर किया होगा, है ना। तो लेटेस्ट से यहां पर फिर भी मैं चार घंटे का कितना पकड़ता हूं, three point five hours, three point five hours कितना होता है यहां पर, कितना होता है, पांच, nine, ten, eleven, twelve, twelve point five, ठीक है। तो आप लोग यहां पर आराम से ट्वेल्व पॉइंट फाइव बराबर ना, सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, हाँ साढ़े बारह आराम से। मतलब उसके बाद आपकी नींद कितनी देर की हो रही है, आपकी नींद भी, स्लीपिंग टाइम भी मैं कह रहा हूं करीबन आठ घंटे हो रहा है। आप लोगों ने आठ घंटे तो सोना भी नहीं चाहिए, छह घंटे सोना चाहिए इस टाइम पर। तो आप लोग यहां पर सोचिए, अगर आप लोग सुबह ही स्ट्रेच कर सकते हो, अगर तुम छह बजे उठ सकते हो बहुत सही बात है, अगर तुम पांच बजे उठ सकते हो बहुत सही बात है, अगर तुम रात सुबह जल्दी नहीं उठ पा रहे हो तो रात में एक बजे तक पढ़ रहे हो ना, तो सुबह ठीक है तुम आठ बजे उठ जाओ, सुबह आठ बजे उठता हूँ। ये तुम तुम्हारे हिसाब से तुम्हें करना है, लेकिन यहां पर देखिए साढ़े बारह घंटे की पढ़ाई आराम से हो रही है। अरे यार मैं ये नहीं कह रहा हूं कि आपको चार घंटे इतनी पढ़ाई करनी है, चार महीने इतनी पढ़ाई करनी थी। लास्ट के पंद्रह दिन तो कोई भी इंसान इतनी पढ़ाई करता है ना, लास्ट के पंद्रह दिन तो कोई भी इंसान इतनी पढ़ाई तो कर सकता है, इनफैक्ट इससे ज्यादा ही करता रहेगा, मैंने आपको बता दिया। लेकिन ये इफेक्टिव स्टडी होनी चाहिए, यहां पर ज्यादा आपको टाइम पास नहीं करना है। अब इसके बीच में you can watch the recorded lectures, you can watch the recorded revision sessions, you can do the self study. ये तुम्हारा कॉल है, ठीक है। कोई चैप्टर्स तुम्हें नहीं समझ में आ रहे, कोई चैप्टर्स तुम्हें, अ, रिकॉर्डेड करने हैं, इसमें से तुम लोग वो देख लो कि छह घंटे तुम्हें सेल्फ स्टडी करते हैं, छह घंटे तुम्हें lectures देखने हैं। You can decide this for yourself, that's completely up to you, क्योंकि सबका यहां पर पढ़ाई का स्टेटस अलग रहेगा, सबको यहां पर नीड किसी और चीज की है। लास्ट में जो पढ़ाई कर रहे हैं शायद उन बच्चों को रिवीजन की जरूरत ज्यादा होगी, वो शायद उसी से पढ़कर कर लेंगे कुछ ना कुछ, ठीक है। लेकिन यहां पर मैं आपको कह रहा हूं इसमें कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए कि आपकी आरटीपीज कोई भी हालत में आपने देखनी है, मिनिमम से मिनिमम दो आरटीपीज आपको देखनी है, ठीक है। दो एमटीपीज आपको कोई भी हालत में देखना है, कोई भी हालत में, और एमटीपीज जो है और पीवाईक्यू। अब देखो यार तुम चैप्टर वाइज तो करने ही वाले हो, चैप्टर वाइज क्वेश्चन भी सॉल्व करोगे तो क्या फर्क पड़ रहा है, इसमें से क्वेश्चन सॉल्व करो ना भाई, इसमें से क्वेश्चन सॉल्व करो, क्योंकि इसमें कुछ एक दो क्वेश्चन अलग मिलेंगे, तीन चार क्वेश्चन अलग मिलेंगे, लेवल थोड़ी सी हाई होगी, तो आपको वो डर जो है वो निकल जाएगा और आपको एक साइकोलॉजिकल क्या होगा, आपको साइकोलॉजिकली लगेगा कि हाँ यार मैंने तो आरटीपी एमटीपी किया है, तो कॉन्फिडेंस ऑटोमेटिकली ऊपर जाता है। अगर आपने नॉर्मली तुम्हारे स्टडी मटेरियल से पढ़ाई करी होगी, लेकिन आप लोगों ने अगर आरटीपी एमटीपी पीवाईक्यू नहीं किया ना, तो अपने अंदर दिल में कभी ना कभी वो रहता है कि यार अपन ने वो किया ही नहीं है, तो अपन थोड़ा सा अंडर कॉन्फिडेंट हो जाते हैं। तो अपने को अंडर कॉन्फिडेंट फील बिल्कुल नहीं करना है। बाकी जो भी स्टडी मटेरियल से आप पढ़ रहे थे उसी स्टडी मटेरियल को कंटिन्यू करना है। No new thing now at this point of time, no new thing at this point of time. बाकी आप लोगों को पता है कि मुझे ज्यादा नई चीजें यहां पर अभी नहीं करनी है। जिससे पहले पढ़ रहे थे, जो तुमने पहले किया होगा, वो सारी चीजें चलने दो। आप लोगों ने एक रफ प्लान तो बनाया होगा ना, लेकिन सिर्फ इतना कहना है कि इतने घंटे की पढ़ाई डेफिनेटली किसी भी हालत में करो, बाकी कुछ चीजें पंद्रह दिन के लिए रुक जाएगी यार, सारी चीजें मैनेज हो जाएगी, सारी चीजें मैनेज हो जाएंगी पंद्रह दिन के लिए। पंद्रह दिन तुम बाकी मस्ती मत करो। ये मैंने साढ़े बारह घंटे इतना तुम बेयर मिनिमम होना ही चाहिए, वो भी मैं आठ घंटे तुम्हें सोने के लिए समय दे रहा हूं। उसके बाद मैं आप लोगों को कह रहा हूं कि यार हर इसमें तीन, तीन घंटे के बाद गैप है, इसमें मैं आपको चाय पानी के लिए टाइम दे रहा हूं, इसमें आपको डिनर के लिए टाइम दे रहा हूं, सब कुछ हो रहा है, फिर भी यहाँ पर साढ़े, साढ़े बारह घंटे हो रहे हैं। आप लोग चौदह घंटे तो आराम से पढ़ सकते हो। सर इतना पढ़ना जरूरी क्या? अरे बेटा जिंदगी में अगर पहले पढ़ाई नहीं करी तो लास्ट के पंद्रह दिन तो इतना करना ही पड़ेगा ना।
और अगर अभी नहीं कर रहे तो फिर कब करोगे? फिर बाद में फिर से तीन महीने पढ़ाई करनी है क्या? सितंबर में फिर अटेम्प्ट देना है क्या? सितंबर में नहीं देना है अपने को, जून में ही क्लियर करना है इसको किसी भी हालत में। तो अभी पढ़ाई करनी पड़ेगी, अभी वो सारे सेक्रीफाइसेस करने पड़ेंगे, अभी थोड़ा हार्डवर्क ज्यादा करना पड़ेगा, ठीक है, लेकिन you have to do this. और जो बच्चा चार पांच महीने पहले से पढ़ रहा है, लास्ट में तुम लोग यहां पर और ज्यादा मार्क्स स्कोर कर सकते हो यार। सारे आरटीपीज, एमटीपीज, पीवाईक्यू सॉल्व करो, दो दो बार, तीन तीन बार, चार चार बार सॉल्व करो। टॉपर जैसे ही थोड़ी ना आते हैं। टॉपर्स को पूछो, टॉपर्स का कोई भी इंटरव्यू देखोगे तो वो क्या कहते हैं, हम लोगों ने आरटीपी एमटीपी को तीन तीन चार चार बार किया था, तो इसलिए उनका आ रहा है ना। तो बस यही मैं आपको बोलना चाहूंगा, ज्यादा से ज्यादा एमसीक्यू की प्रैक्टिस मैथमेटिक्स एंड economics में, ज्यादा से ज्यादा राइटिंग प्रैक्टिस लॉ में करनी है और आपको ज्यादा से ज्यादा सॉल्विंग करना है। Be little bit smart, mathematics में सारी चीजें करते मत बैठो, अभी आखिरी के पंद्रह दिन है, इंपॉर्टेंट चीजों पर तुम्हारे मैथमेटिक्स के टीचर ने आपको सब कुछ बताया होगा कि क्या करना है, राइट, कौन से चीजों पर ज्यादा फोकस करना है। दुनिया भर की इंफॉर्मेशन आपके पास होती है कि क्या इंपॉर्टेंट है, क्या इंपॉर्टेंट नहीं है, कितना वेटेज आएगा, कितना नहीं आएगा। icai अनप्रेडिक्टेबल है, लेकिन फिर भी आपको कुछ आइडिया तो है ना कि इतना कर लिया तो इतने में पास हो ही जाएंगे। दो सौ नंबर लाने हैं, दो सौ नंबर लाने के लिए इतना डिफिकल्ट नहीं होगा। Keep the balance between all the four subject. और आज से आप लोग को कोई भी हालत में बोलना है कि मैं जून अटेम्प्ट में क्लियर होने वाला हूं, पंद्रह दिन है लास्ट के, पूरे के पूरे अच्छे तरीके से यूटिलाइज करो, ठीक है। स्टे मोटिवेटेड। क्या मुझे पढ़ाई नहीं हो रही है, बोर हो रहा है, ये बोर वोर होने का टाइम नहीं है, लास्ट के पंद्रह दिन है भाई, ठीक है। जब भी बोर होगा ना ये वीडियो देख लेना, मैं कह रहा हूं पंद्रह दिन है। तुम लोगों को, तुम लोग जब ca foundation पास हो गए ना, तुम्हारे घर वाले अरे ढिंडोरा पीटेंगे गांव में कि मेरा बच्चा सीए हो गया, सीए नहीं ca foundation हुआ है, लेकिन वो बोलेंगे अरे वो पास हो गया, सीए की एग्जाम थी, सीए की एग्जाम थी। देखने का नजरिया बदलेगा तुम्हारे गांव में, आप लोगों को इज्जत मिलेगी कि सीए का फर्स्ट अटेम्प्ट में फाउंडेशन क्लियर हो गया। हालांकि वो मैटर इतना नहीं करेगा बाद में, लेकिन वो फीलिंग अच्छी होती है, वो फीलिंग अच्छी होती है। तुमको सीए इंटर निकालना है, ठीक है, सीए इंटर फिर बाद में निकालना होगा, लेकिन देखने का नजरिया ऑल टुगेदर चेंज हो जाएगा भाई, समझ रहे हो, ठीक है। तो चलिए गाइस रुकते हैं हम लोग यहीं पर। प्लीज इस टाइम टेबल को फॉलो कीजिएगा और सारे ये वाले रिसोर्सेज को किसी भी हालत में आपको करना ही है, ठीक है। I want to see that you guys are passing June 24 exams and you would be telling us, we will be so proud of you, your parents would be so proud of you, your relatives, वो तो बहुत खुश हो गया है ना। Yes, thank you so much, bye bye, tata and take care guys.